नमस्कार दोस्तों दोस्तों Hathras Case में बहुत बड़ा अपडेट एक आया है। बता दूं आपको कि इतनी देरी होने के बाद जो Hathras Case में जो डिले हो रहा है, इतना ज़्यादा डिले हो रहा है, जिसकी सुनवाई अब 27 जनवरी को होने वाली है। इसी बीच रामू ने सोचा क्यों ना एक पैतरा चला जाए, क्यों ना एक तरकीब निकाली जाए जिससे खुद को जमानत मिले। उसने ये प्लान बनाया कि अभी जो इतनी डिले है, अपने वकील से कह के, एपी सिंह से कह के उसने एक जमानत की अर्जी डाली। जी हाँ, आपको जानकर के हैरानी होगी कि इतना बड़ा अपराधी और सोच रहा है कि उसे जमानत मिल जाएगा। ये कैसा संभव है? ये किस तरह का संविधान है? अगर उसको जमानत मिल जाता तो फिर क्या होता? तो दोस्तों बता दूं आपको कि जब ये अर्जी डाली गई, उसके बाद जब कोर्ट में ये पेश ही हुई जमानत के लिए, तो कोर्ट पे पेशी होने से पहले ही क्या हुआ ये मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कर देना। जिस तरह से आपने प्यार दिया, जिस तरह से आपने सपोर्ट कर रहे हैं वीडियो में, उसके लिए दिल से शुक्रिया। और आपका जो बहुत ज़्यादा महत्व बढ़ जाता है कि आप जिस तरह से आप सपोर्ट कर रहे हैं। हम लोग चाह रहे हैं कि जब मतलब मतलब बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि हम लोग उस पीड़िता को न्याय दिलाना चाह रहे हैं आपके वजह से, हमारे वजह से। और ये जितने सारे लोग देख रहे हैं, जितने सारे मेरे फ़ैन, मेरे दोस्त, मेरे मतलब कह सकते हैं बड़े लोग जो भी है इस वीडियो को देख रहे हैं, LIKE कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, SHARE कर रहे हैं, उसके लिए दिल से धन्यवाद। इसी तरह अपना प्यार आशीर्वाद बनाए रखना। और आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE जरूर कर देना, बेल की घंटी जरूर बजा देना, ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, रामू ने जो अर्जी डाली थी जमानत की, उसमें सुनवाई होने से पहले ही मैं बता दूं आपको, जिस दिन सुनवाई था उसी दिन वकील लोग का हड़ताल यानी प्रोटेस्ट कर रहे थे, जिस वजह से सुनवाई नहीं हो पाई। अब जो ये सुनवाई 29 जनवरी को रखा गया है। जी हाँ, रामू की जमानत की सुनवाई 29 जनवरी को रखा गया है। आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि इस तरह के भी लोग हैं जिन्हें मतलब इतना बड़ा क्राइम करके और खुद सोच रहे हैं कि उसको जमानत मिल जाएगा। ये क्या पॉसिबल हो सकता है हमारे संविधान में? जी हाँ, पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि कुछ लोग को पता है कि कहाँ पे कानून कमज़ोर है, क्योंकि कानून के लोग ही, वकील लोग को पता है कि किस तरह से कौन सा हथकंडा अपनाया जाए जिससे केस में डिले होना चाहिए। ये एपी सिंह भली भांति जानते हैं। लेकिन हमारे जो पक्ष में है सीमा समृद्धि कुशवाहा, वो बिल्कुल भी जमानत होने नहीं देगी। मैं, मुझे लगता है कि 29 जनवरी को रामू की जमानत बिल्कुल भी होनी नहीं चाहिए। आपका क्या है, क्या राय है, आपका क्या सुझाव है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर देना, ताकि सभी लोग तक ये बात पहुंच सके कि जनता क्या चाहती है। तो दोस्तों, बड़ी News, Breaking News यही थी कि 29 जनवरी को रामू की जमानत के ऊपर सुनवाई होने वाली है, लेकिन हम लोग इसका, इसके खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं कि नहीं, बिल्कुल सुनवाई नहीं होनी चाहिए, सुनवाई ही नहीं होनी चाहिए, उनका अर्जी ही नहीं लेना चाहिए था जमानत की। तो दोस्तों, बड़ी बात, बड़ी Breaking News, आपका क्या राय है, आपका क्या सुझाव है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप इस वीडियो को अगर पसंद आया तो ज़रूर LIKE कर देना, साथ ही उस बेटी के लिए भी LIKE कर देना, ताकि जो न्याय है वो बहुत जल्द मिल सके। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। SHARE करना मत भूलना और चैनल पे आप अगर अभी नए हो, आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE जरूर कर देना, बेल की घंटी जरूर बजा देना ताकि जो वीडियो आने वाला है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साथ ही आपने अगर कोई भी चीज़ मिस किया है Hathras से रिलेटेड तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जा करके बहुत सारे वीडियो, 45 से ज़्यादा वीडियो है, जा करके आप देख सकते हो, एक एक पहलू पे वीडियो है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।